दोस्तो आप Reels और Shorts बनाते हो और उसको वाइरल करने के लिए तगड़ी एडिटिंग होनी बहुत जरूरी है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मेरे तीन फेवरेट आप जो मैं यूज करता हूँ एडिट करने के लिए तो वीडियो एंड तक जरूर देखें और अपने फेवरेट चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तो आज की डेट में चाहे रील्स हो या शॉट्स हो वाइरल करने के लिए अच्छी एडिटिंग होना बहुत ज़रूरी है और मेरे काफी दोस्तों को यह गलत फेमी है कि भाई रील्स एडिटिंग कर कर दिया और आज मैं आपको मेरे फेवरेट तीन अप बताने वाला हूं जो मैं रेगुलर्ली यूज करता हूं अपनी रील्स एडिट करने के लिए सबसे पहले दोस्तों है कलोरो कलोरो एंडरॉइड के लिए अवेलेबल है आयोएस दोनों में अवेलेबल है तो यहां करेंगे नीचे आपको बहुत सारे टेंपलेट जो है वो नजर आएंगे उसमें से आप अपनी मर्जी से पिक कर सकते हैं जो कलर टोन आप चाते हैं और इनकी जितने भी आप नीचे देखेंगे ना जो डिफेंट डिफेंट प्रीसेच इनों ने दिये में सारे सिनमाटिक क यह तीन डॉट का बटन है यह है एडजेस्मेंट का जहां पर हम अपनी साचुरेशन वाइबरेंज फेड आपके बेसिकली जो कलर आपके माइंड में चल रहा है जो एफेक्स आप डालना चाहते हैं वो आप इसको मूव करके प्लस माइनस करके एडिट कर सकते हैं साथ में आप इसको HSL आपका hue saturation चेंज करना है आपको color grading करनी है यह सारी चीजे आप इससे one by one कर सकते हैं और इसका एक detail वीडियो मैं आने वाले वीडियो में आप लोगों के लिए ले के आऊंगा तो यह वाला आप ज़रूर चेक आउट करें नमबर टू दोस्तो है हमारा Reels app Reels app अभी फिलाल के लिए only iOS पे available है लेकिन इसका सबसे बड़िया feature क्या है कि जब आप Reels app को download करेंगे तो यहां पे आपको मन पसंद जितने भी templates बने बनाए हैं मिल जाते हैं यहां आपने करना क्या है आप अपनी footage को डालेंगे चाहे वो 10 हो 11 हो 15 हो यहां Reels app आपको बता देगा कि भाई यह वाला आपको बनाने में इतनी footage लगनी है जैसे ही आप लगाएंगे upload करेंगे बाकी का जो सारा काम है वो Reels app कर देगा और आपको एक professional looking Reels जो है बना के दे देगा दोस्तों color का काम हो गया हमारे simple editing का काम हो गया अब एक और चीज़ आती है जहां पे आप slow mo add करना चाहते हो अपनी footage में और यहां पे मैं सबसे ज़ादा जो app यूज़ करता हूँ editing के लिए वो है हमारा VN app तो VN app मुझे slow mo करने के लिए बहुत बढ़िया पसंद है हाँ जो curves है आपको बहुत ही ज़ादा cinematic और अच्छे looking videos edit करने का मौका देता है और at the same time यहां पे आप अपने मन चाहे text जो है वो आप लगाना चाहते हैं वो कर सकते हैं आप अगर अपने footage को zoom in zoom out करना चाहते हैं कुछ transitions दालना चाहते हैं तो यह आप बहुत easily इस app के साथ आप कर सकते हैं तो यह 3 थे मेरे favorite app और अगर आप चाहते हैं कि मैं इन apps पे one on one एकदम आप लोगों के लिए detail वीडियो लेके आऊं हर app का अलग से तो नीचे comment करके बताना और हम मिलेंगे जल्दी अपने अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए हमारे को Instagram पे अगर आपन मिलते हैं जल्दी बाबाइ